भारत में फाइव जी लॉन्च को लेकर एक बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। दरअसल डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन जल्द ही विचार विमर्श के बाद फाइव जी लॉन्च में उपयोग होने वाले स्पेक्ट्रम बैंड्स की घोषणा करेंगे। इस मुद्दे पर बयान देते हुए डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने कहा कि हम स्पेक्ट्रम के अन्य उपयोगकर्ताओं के साथ विचार विमर्श की प्रक्रिया में हैं, जैसे कि defence, broadcasting ministry और डिपार्टमेंट ऑफ space. हमें एक साथ बैठकर विचार विमर्श करके इस निष्कर्ष पर पहुंचना होगा कि कैसे स्पेक्ट्रम के विभिन्न बैंड्स कोऑर्डिनेटेड और शेयर्ड तरीके से उपयोग किया जा सके। बता दें कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन अन्य विभागों के साथ बातचीत की प्रक्रिया में है, जिसमें कि इनमें से कौन सी सेवाओं को स्थानांतरित किया जा सके और फाइव जी नीलामियों के लिए स्पेक्ट्रम उपलब्ध कराया जा सके। डॉट का कहना है कि फाइव जी लॉन्च के लिए सब गीगाहर्ट्ज, छह सौ मेगाहर्ट्ज, मिड और millimetre bands five G launch में उपयोग होंगे। डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने कहा कि इस प्रक्रिया में कुछ समय लगेगा, लेकिन जल्द ही हम फाइव जी लॉन्च में उपयोग होने वाले स्पेक्ट्रम बैंड्स की घोषणा कर देंगे। जानकारी के लिए बता दें कि डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन ने दो हज़ार इक्कीस के जनवरी से मार्च महीने के अंदर स्पेक्ट्रम की नीलामी आयोजित करने का संकेत दिया है, लेकिन यह स्पष्ट नहीं है कि इस नीलामी में फोर जी और फाइव जी के किन किन बैंड्स को बेचा जाएगा। हाल ही में मुकेश अंबानी ने सरकार से आग्रह किया है कि फाइव जी स्पेक्ट्रम की नीलामी की प्रक्रिया में तेजी लाया जाए, जबकि भारतीय एयरटेल लिमिटेड के संस्थापक सुनील मित्तल का कहना है भारत अगले दो तीन वर्षों तक फाइव जी सेवाओं के लिए तैयार नहीं है। अभी भारत में फाइव जी लॉन्च में समय लगेगा। डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन को लिखे एक पत्र में रिलायंस जियो ने सात सौ मेगाहर्ट्ज, आठ सौ मेगाहर्ट्ज, नौ सौ मेगाहर्ट्ज, अठारह सौ मेगाहर्ट्ज, इक्कीस सौ मेगाहर्ट्ज और पच्चीस सौ मेगाहर्ट्ज बैंड में स्पेक्ट्रम नीलामी की मांग की। बहरहाल हम ग्राहकों के लिए आगे यह देखना दिलचस्प होगा कि कितनी जल्द डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन द्वारा फाइव जी में उपयोग होने वाले स्पेक्ट्रम बैंड्स की घोषणा की जाए।
Telecom news की रिपोर्ट।